Hello friend, welcome back to my channel. So आज मैं आप लोगों के लिए एक न्यू ड्रामा लेकर आई हूँ जिसका नाम है My Piggy Boss. ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग ड्रामा है जिसमें इस ड्रामे का जो मेन लीड हीरो रहता है वो बार बार एक पिग बन जाता है और वो ये पिग क्यों बनता है इसकी स्टोरी तो हमें आने वाले एपिसोड्स में पता चलेगी। ये एक बहुत इंटरेस्टिंग ड्रामा है। सो चलिए फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के एक्सप्लेनेशन को शुरू करते हैं। सो सीन के स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है हमारी हीरोइन को जिसका नाम यांग रहता है। वो यहाँ पर एक ऑफिस में जॉब करती है जहाँ पर वो लेट से पहुंचती है, बट उस टाइम गेट के पास कोई नहीं रहता है। तो वो सोचती है कि वैसे भी अभी तो कोई नहीं है तो मैं यहाँ से छलांग लगाकर ऑफिस पहुंच जाती हूँ, और वो मेन गेट से छलांग लगाकर अपने ऑफिस पहुंचती है। उसके बाद तभी यहाँ पर यांग की जो मैनेजर रहती है वो उसे देख लेती है और उसे बोलती है कि तुम कहाँ गई, ये पेपर लो और इसकी मुझे बीस कॉपी करके दो, मेरा अभी मीटिंग है। तो वो बोलती है कि मैं यहीं पर थी, मैं बस कॉफी लाने गई थी। उसके बाद यहाँ पर वो मन में सोचती है कि क्या तुम अपने से नहीं कर सकती, और तभी यांग की जो मैनेजर रहती है वो बेहोश हो जाती है। यहाँ पर यांग बहुत डर जाती है और उसे उठाने की कोशिश करती है, बट जो मैनेजर रहती है वो नहीं उठती है। तभी यहाँ पर हमारे हीरो की एंट्री होती है जिसका नाम जू रहता है और वो यांग जिस कंपनी में जॉब करती है वहाँ का वो बॉस रहता है। तभी वो वहाँ पर आता है और बोलता है कि मेरी असिस्टेंट के साथ ये किसने किया, मतलब यांग की जो मैनेजर रहती है जो बेहोश हो जाती है वो जू की पर्सनल असिस्टेंट रहती है। तभी सभी कोई यांग की तरफ उंगली दिखाते हैं कि इसकी वजह से ये बेहोश हो गई। तभी जो बहुत गुस्सा हो जाता है और बोलता है उसे कि आज से तुम मेरी असिस्टेंट का जॉब करोगी, आधे घंटे में मेरी क्लाइंट के साथ मीटिंग है तो सारे डॉक्यूमेंट्स रेडी रखो और मुझे मेल भी करो वो डॉक्यूमेंट्स। यहाँ पर यांग अपनी मैनेजर का लैपटॉप में सर्च करती है कि शायद उसने कोई डॉक्यूमेंट्स बनाए होंगे, बट उसमें बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स रहते हैं एक ही तरह के, तो उसे समझ नहीं आता कि कौन सा डॉक्यूमेंट फाइनल डॉक्यूमेंट है। तभी यहाँ पर वो सर्च कर रही होती है, तभी यांग की कलीग्स उसे कॉन्ग्रेचुलेशन बोलती है। तो यांग बोलती है कॉन्ग्रेचुलेशन किस बात का, तो यांग की कलीग बोलती है कि यहाँ पर सब कोई बॉस पर्सनल असिस्टेंट बनने के लिए मरती है और तुम्हें तो चुटकी में ये जॉब आसानी से मिल गई। तो यहाँ पर यांग बोलती है बट मुझे अब तो बॉस से पहले ही ऑफिस आना पड़ेगा, वो भी तो सोचो। तो यहाँ पर यांग की कलीग बोलती है तुम्हारा तो ये सपना था ना कि तुम बॉस के पर्सनल असिस्टेंट बनो, तो तुम्हारा सपना तो सच हो गया, अब तुम्हें आराम से छुट्टियां मिलेंगी और बहुत सारे बेनिफिट्स भी मिलेंगे। तभी यहाँ पर यांग को जो मैसेज करता है और बोलता है कि बस एक मिनट बचे हैं, क्लाइंट्स तुम्हारा वेट कर रहे हैं, जल्दी आओ। तो यहाँ पर उसे समझ नहीं आता कि कौन सा डॉक्यूमेंट फाइनल है, तो जो भी डॉक्यूमेंट उसे सामने दिखता है वो वही उठाकर ले जाती है। तभी यहाँ पर जू अपने क्लाइंट्स को प्रेजेंटेशन दे रहा होता है वही डॉक्यूमेंट के साथ जो यांग लेकर के आई थी। उसके बाद तभी मीटिंग में जो लोग भी रहते हैं सभी कोई हंसने लगते हैं। जैसे ही यांग नेक्स्ट पेज करती है वहां पर लिखा होता है कि मिस्टर जू ने इसे फर्स्ट वर्जन बोला था, इस तरह से वो लिखी रहती है डॉक्यूमेंट में। तो ये चीज क्लाइंट देख लेती है और हंसने लगती है। उसके बाद यहाँ पर यांग शर्मा जाती है और वो अपना मुंह छुपा लेती है कि उसने ये गलती कर दी, और यहाँ पर जू बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है। उसके बाद हमें सीन में दिखाया जाता है कि यहाँ पर जू यांग को बहुत डांटता है और बोलता है मैंने इतनी मेहनत से इन क्लाइंट को बुलाया था और तुमने इतनी बड़ी गलती कैसे कर दी, तुम्हें पता भी है ये प्रोजेक्ट मेरे लिए कितना इंपॉर्टेंट है। हाँ वैसे तुम्हें कैसे समझ में आएगा, तुम तो एक स्टूपिड लड़की हो।
जैसे पिग स्टूपिड होते हैं ना, वैसे ही तुम भी एक स्टूपिड लड़की हो। उसके बाद वो अपनी स्टोरी बताने लगता है कि तुम्हें पता भी है मैंने एकदम स्क्रैच लेवल से अपने करियर को स्टार्ट किया था, भले ही मेरे डैड का बहुत सारा कनेक्शन हो बट मैंने उनका कभी भी फ़ायदा नहीं उठाया। उसके बाद जैसे ही वो ये सब कुछ बोलता है उसे टाइम याद आता है, तो वो बोलता है कितना टाइम हो रहा है। जैसे ही वो देखता है कि साढ़े छः हो रहा है वो वहाँ से भाग जाता है और उसे बोलता है कि तुम फायर हो चुकी हो, कल से ऑफिस मत आना। उसके बाद वो भागते हुए वॉशरूम की तरफ पहुँचता है बट वॉशरूम सब अंडर मेंटेनेंस रहता है। उसके बाद वो गर्ल्स वॉशरूम की तरफ भाग जाता है और वो वॉशरूम के अंदर जैसे ही जाता है वो पिग में कन्वर्ट हो जाता है। तभी यहाँ पर वॉशरूम में यांग भी पहुंचती है और यहाँ पर यांग मन ही मंजू को सुना रही होती है कि तुमने मुझे पिग से कैसे कंपेयर कर दिया, तुम तो पिग से भी गए गुजरे हो, एक्चुअली तुम पिग ही हो। और ये सारा चीज़ जू को सुनाई दे रहा होता है क्योंकि वो अंदर वॉशरूम में रहता है। तभी यहाँ पर यांग को लगता है कि वॉशरूम से कुछ आवाज़ें आ रही है, तो वो जैसे ही वॉशरूम का दरवाज़ा खोलती है वो देखती है वहाँ पर एक छोटा सा पिग है। तो यहाँ पर जू जो रहता है वो डर जाता है और वो मन में ही बोलता है कि प्लीज़ प्लीज़ मुझे मत देखो मत देखो। तभी यहाँ पर यांग जू का शर्ट उठाती है और उसे स्मेल करती है। तभी वो बोलती है ये तो बॉस की शर्ट है बट ये यहाँ पर कैसे आई और ये पिग यहाँ पर क्या कर रहा है। उसके बाद तभी वो जू को उठा लेती है और यहाँ पर जू बहुत डरा हुआ रहता है और वो मन में ही बोलता है कि मुझे मत छुओ, मुझे छोड़ दो अकेला। उसके बाद यांग यहाँ पर बोलती है कि अरे वाह ये पिग तो बहुत ज़्यादा क्यूट है। तो यहाँ पर जू बोलता है इसे मैं क्यूट लग रहा हूँ। तभी यहाँ पर यांग बोलती है वैसे तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, तुम्हारे पेरेंट्स कहाँ है, क्या उन लोगों को किसी ने खा लिया। तभी यहाँ पर जू मन में बोलता है कि तुम्हें पता भी है तुम किससे पंगा ले रही हो, मैं तुम्हारा बॉस हूँ, मैं तुम्हें कल फायर कर दूंगा। बट ये सारी चीजें तो यांग को सुनाई नहीं दे रही होती है। तभी किसी आदमी की आवाजें आती है कि आज हम लोग रोस्टेड पिग खाएंगे और पॉर्क भी खाएंगे। तो यहाँ पर यांग बोलती है कि तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हें बचा लूंगी, तुम्हें कोई नहीं मारेगा। और वो जू को वहां से छुपके से ले जाती है उस आदमी की नजरों से बचाकर और वो जू को अपने घर ले आती है। तभी यहाँ पर यांग की जो रूममेट रहती है वो जैसे ही पिग को देखती है वो बोलती है अरे तुम ये पिग कहाँ से ले आई, वैसे तो मैंने कभी पिग को मार के खाया नहीं है, मैंने तो बस फिश और चिकन को मारा है, चलो इसे भी मारते हैं। तो यांग बोलती है कि नहीं इसे नहीं मार सकते, ये एक पेट पिग है, इसे हम पाल सकते हैं। यांग की रूममेट बोलती है कि वैसे पिग लोग स्टूपिड होते हैं। तो यांग बोलती है कि तुमसे किसने कहा कि पिग स्टूपिड होते हैं, पिग बहुत ही स्मार्ट होते हैं, वैसे आज मेरे बॉस ने मुझे पिग कहा इसलिए मैंने उनकी बातों को माइंड नहीं किया। तो यहाँ पर यांग की रूममेट बोलती है कि अब तुम क्या करोगी, वो तो तुम्हें फायर करने वाले हैं ना। तो यहाँ पर यांग बोलती है मैं देखती हूँ, पहले अपना काम संभालूंगी और फिर न्यू जॉब ढूंढूंगी। उसके बाद हमें सीन में दिखाया जाता है कि यहाँ पर यांग जू को नहलाने लगती है। तो यहाँ पर जू मन में बोलता है तुम ये क्या कर रही हो, तुम मुझे इस तरह से नहीं छू सकती। बट यांग को तो ये चीज़ नहीं पता रहता है कि पिग जो है वही जू है, उसका बॉस है। उसके बाद वो तभी बोलती है कि।
वैसे तुम बॉय हो या गर्ल हो? यहाँ पर जू बहुत ज़्यादा घबरा जाता है कि अब वो क्या करने वाली है और तभी वो पिग का सर को घुमा देती है और उसका जेंडर चेक करती है और बोलती है अच्छा तो तुम बॉय हो। यहाँ पर जू मन में ही बोलता है कि मुझे घर जाना है, कोई मुझे बचा लो। यहाँ पर तभी यांग बोलती है कि तुमने तो पूरा मुझे भिगा दिया, अब मुझे भी शावर लेना पड़ेगा और वो उसके सामने ही नहाने लगती है। उसके बाद तभी यहाँ पर वो लोग भी डिनर करते हैं और उसकी रूममेट जो रहती है वो जू को खाना खिला रही होती है। तो यांग बोलती है कि तुम एक पिग को चिकन या फिश नहीं खिला सकती और वो पिग का ही खाना लाती है और जू को देती है खाने के लिए। उसके बाद तभी यहाँ पर यांग बोलती है कि वैसे इसका नाम क्या रखे, तो यांग की रूममेट बोलती है कि इसका नाम जू रख देते हैं। तो यांग बोलती है कि हाँ वैसे नाम तो बुरा नहीं है, बट ये एक लॉस्ट पिग है तो क्यों ना हम लोग इसे लॉस्टी बुलाएं, और फिर वो लोग उसका नाम लॉस्टी रख देते हैं। उसके बाद तभी डिनर करने के बाद यहाँ पर यांग अपने रूम में सोने के लिए आती है और वो जू को भी ले आती है अपने बेड पर और वो उसे देखती रहती है और उसके बाद वो उसे बोलती है कि सो जाओ, सुबह मुझे ऑफिस जाना है, और फिर वो लोग सो जाते हैं। उसके बाद हमें सीन में दिखाया जाता है कि जैसे ही सुबह होता है यांग जैसे ही अपने पिग को टच करती है उसे थोड़ा सा अजीब सा फील होता है, उसे पिग की बॉडी जैसी फीलिंग नहीं आती है क्योंकि यहाँ पर जू वापस से पिग से ह्यूमन में कन्वर्ट हो जाता है। तो जैसे ही वो अपनी आंखें खोलती है और सामने जू को देखती है, मतलब अपने बॉस को देखती है, वो बहुत ज़ोर से चिल्लाती है और जू उसका मुंह बंद कर देता है और फिर सीन यहाँ पर ख़त्म हो जाता है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और ये ड्रामा आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ताकि मैं इसका नेक्स्ट एपिसोड भी आप लोगों के लिए एक्सप्लेन कर सकूँ। सो फ्रेंड्स, आज के लिए बाय बाय, मिलते हैं फिर से एक न्यू वीडियो के साथ।